हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ माया और Maya Ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे चने की दाल एकदम ढाबे वाली स्टाइल में। वैसे तो घरों में सभी लोग चने की दाल बनाते हैं, लेकिन वो स्वाद नहीं होता है जो ढाबे वाली दाल में होता है। तो चलिए देख लेते हैं ढाबे वाले कैसे बनाते हैं चने की दाल। चने की दाल बनाने के लिए मैंने एक कटोरी चने की दाल ली है, एक कटोरी मूंग की दाल ली है। अगर आप मूंग की दाल कम पसंद करते हैं तो आप वन फोर्थ कर लीजिए। दोनों दाल को हम एक बाउल में डालेंगे और इसको दो तीन बार अच्छे से पानी से मसल मसल कर धुल लेंगे। दाल में पानी डाल दिया है, अब इसको हम धुल लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको दाल की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और dhaba style dal बनाने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दाल को मैंने दो तीन बार अच्छे से धुल लिया है और अब इसमें हम पानी डाल के आधा घंटे के लिए ढककर रख देते हैं।
और अब हम इसकी आगे की तैयारी कर लेते हैं। दाल को रखे हुए आधा घंटा हो गया है, दाल अच्छे से फूल गई है। तो अब हम इसको कुकर में डाल लेंगे। एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे। एक हरी मिर्ची ली है, इसको मैंने डंठल के सहित डाला है। इस तरह से डालने से दाल में बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा हरी मिर्ची का। और मैंने चार लौंग ली थी जिसको तोड़कर डाल दिया है। एक बड़ी इलायची ली है, इसको भी हम तोड़ के डाल देंगे। इस तरह से डालने से क्या होता है, इसका बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा दाल में। और इसमें हम आधा चम्मच हल्दी डालेंगे, एक चुटकी हींग डालेंगे और इसको ढक्कन बंद करके एक सीटी आने तक बॉयल करेंगे। कुकर में एक सीटी आ चुकी है तो अब हम, और इसका प्रेशर भी ठंडा हो गया है, तो अब हम इसको खोल लेते हैं। देखिए, ये जो गली हुई दाल दिख रही है ये मूंग की दाल है और ये दाने दाने जो दिख रहे हैं ये चने की दाल है। मूंग की दाल डालने से क्या होता है, इसमें बाइंडिंग आ जाती है, ये एकदम से पानी पानी सी नहीं दिखती है। तो अब हम इसको साइड से रख देते हैं और अब हम इसके लिए tadka की तैयारी कर लेते हैं। गैस पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, दो बड़े चम्मच तेल डाला है और मैंने एक चम्मच जीरा डाल दिया है। जीरे को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और इसके लिए मैंने दो बड़े प्याज लिए थे जिनको बारीक बारीक कट कर लिया है, तो इसको हम फ्राई कर लेते हैं गोल्डन ब्राउन होने तक। प्याज का कलर चेंज हो गया है तो अब इसमें हम एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, इसको भी हम भून लेंगे थोड़ा। और इसके लिए दो मैंने टमाटर लिए थे बड़े साइज़ के, जिसको मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है, ये डाल देते हैं। इनको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे, इससे क्या होगा, टमाटर बहुत जल्दी गल जाएंगे। नमक को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
और आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। तो अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। इसमें हम डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी डालेंगे। बस अब इसमें हम और मसाले नहीं डालेंगे, बस इतने ही मसाले इसमें काफ़ी हैं। थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से पका लेंगे तेल सेपरेट होने तक। और आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से पक चुके हैं, तेल सेपरेट हो गया है। तो थोड़ा सा मसाला हम अलग निकाल लेते हैं, ये हम बाद में बताएंगे इस मसाला मैंने क्यों अलग निकाला है। अब बची हुई मसाले में हम दाल को मिक्स कर देंगे। अब ये जो घरों में बनती है नॉर्मल तड़के वाली दाल, वो बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको ढाबा स्टाइल एक tadka लगाएंगे और अब इसके लिए हम एक tadka पैन लेंगे। इसमें दो बड़े चम्मच देसी घी डालेंगे और इसके लिए मैंने आठ दस लहसुन की कलियां ली हैं जिसको बारीक बारीक कट कर लिया है। दो लाल सूखी मिर्ची ली है और मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया था जिसको लंबे लंबे स्लाइस में कट कर लिया है। तीन हरी मिर्ची को लंबे लंबे स्लाइस में कट कर लिया है। तो घी गर्म हो गया है। अब इसमें हम मिर्ची को फ्राई कर लेंगे, लहसुन डाल देंगे। लहसुन को भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे और इसमें अब हम अदरक डाल देते हैं। हरी मिर्ची को भी डाल देंगे, इसको भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और एक चुटकी हींग डाल देंगे। और इसके लिए मैंने थोड़ी कसूरी मेथी ली थी, वो डाल दी है। इससे बहुत ही बढ़िया दाल में फ्लेवर आएगा। और जो मैंने मसाला बचा के रखा था वो डाल दिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को हम हाई कर लेंगे। हाई फ्लेम पे इसको थोड़ा सा भूनेंगे। इससे क्या होगा, जब इसका धुआं तड़के के अंदर जाएगा तब वही फ्लेवर, ढाबे वाला फ्ले-, फ्लेवर एकदम दाल में आएगा। लीजिए tadka बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम इसको मिक्स कर देते हैं दाल में। और अब इसमें हम धनिया पत्ती डालेंगे। लीजिए ढाबे वाली दाल बनकर तैयार है। इसको हम सर्व कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी दाल बनी है। आपको हमारी कैसी रेसिपी लगी है ज़रूर कमेंट करके बताइएगा।
स्क्रीन पर कुछ और भी वीडियोज आ रही हैं, आप इन्हें भी ज़रूर देखिए। तो चलिए मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye.